Hello friends, welcome to crazy GK trick. और सबसे पहले आपको गणतंत्र दिवस RepublicDay की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज का हमारा टॉपिक भी गणतंत्र दिवस से ही रिलेटेड रहेगा कि आखिर क्यों 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं या फिर हाउ 26 जनवरी बिकम RepublicDay. तो इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कुछ डेट हम डिस्कस कर लेते हैं। एक डेट है 15 अगस्त, है ना, जिसे हम स्वतंत्रता दिवस या फिर इंडिपेंडेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। एक डेट है 26 नवंबर, जिसे हम संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं या फिर constitution डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। और एक डेट है 26 जनवरी, जिसे हम गणतंत्र दिवस या फिर RepublicDay के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो आपको पता ही होगा कि 26 नवंबर को हमारा संविधान बनकर के तैयार हो गया था, लेकिन आखिर क्यों हमने 26 जनवरी को इसे लागू किया, तो एक तो पॉइंट हम ये वाला डिस्कस करेंगे। और दूसरी बात यह है कि, कि वाकई में संविधान के लागू होने से गणतंत्र शब्द की कोई मीनिंग बनती है, तो ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम india की टाइमलाइन के अकॉर्डिंग कुछ शब्दों की डेफिनेशन को समझते हैं। सबसे पहला वर्ड है उपनिवेश या फिर कॉलोनी। तो 15 अगस्त 1947 से पहले जो भारत था वो ब्रिटिश कॉलोनी था, है ना। तो इसको हम समझते हैं। देखिए, 15वीं और 16वीं शताब्दी के आसपास, है ना, जो बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज हैं, जैसे ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया, स्पेन हो गया, नीदरलैंड हो गया, तो ये दुनिया भर के देशों को अपनी कॉलोनी बना रहे थे, है ना। कॉलोनी से मतलब क्या होता है, किसी शक्तिशाली देश के द्वारा अपने हितों के लिए अपने से कमजोर राष्ट्र पर कब्जा कर लेना तथा उस राष्ट्र के संसाधनों का उपभोग करना और वहां की शासन व्यवस्था को संचालित करना, तो ये होती है कॉलोनी। जैसे हम india का एग्जांपल लें तो 1947 से पहले जो india था वो ब्रिटिश कॉलोनी था, है ना। ब्रिटेन की कॉलोनी से मतलब ये है कि ब्रिटेन यहाँ पर पूरा रूल करते थे, यहाँ की शासन व्यवस्था को संचालित करते थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं अधिराज्य या फिर डोमिनियन की, क्या होता है। तो 15 अगस्त 1947 से लेकर के 26 जनवरी 1950 के बीच जो भारत था वो डोमिनियन था या फिर अधिराज्य था। देखिए क्या हुआ था, 15 अगस्त 1947 को हम हमें आज़ादी तो मिल गई थी, लेकिन उस समय हमारा संविधान बन रहा था। तो 15 अगस्त 1947 से लेकर के 26 जनवरी 1950 के बीच भारत के पास डोमिनियन स्टेटस था। ये होता क्या है, देखिए आपके पास पूरी संप्रभुता रहती है, आप अपने हिसाब से संविधान बना सकते हैं, आप अपने हिसाब से अपनी आर्मी को कंट्रोल कर सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं, आपके पास पूरी संप्रभुता रहती है। लेकिन सिर्फ नाम मात्र के लिए जो आपका हेड ऑफ स्टेट होगा या फिर आपका राष्ट्र प्रमुख होगा वो कौन होगा, ब्रिटेन का किंग होगा, ठीक है। तो उस समय हमें आज़ादी तो मिल गई थी, लेकिन हमारे पास डोमिनियन स्टेटस था, अर्थात हमारे पास पूरी संप्रभुता थी, लेकिन सिर्फ नाम मात्र के लिए ब्रिटेन का जो किंग था वो हमारा हेड ऑफ स्टेट था, है ना। अर्थात हमें ऐसा जरूरी नहीं था कि हम ब्रिटेन की राजा की कोई भी बात माने, हम पूरी संप्रभुता के साथ अपना काम कर सकते थे। तो देखिए 1947 से 1950 तक भारत क्या था, डोमिनियन था। इसके अलावा वर्तमान की भी बात करें तो बहुत सारे विकसित देश वर्तमान में भी डोमिनियन है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, कनाडा हो गया, न्यूजीलैंड हो गया। तो ये ऐसे देश है कि वर्तमान में इनके पास डोमिनियन स्टेटस है, अर्थात इनका जो हेड ऑफ स्टेट है वर्तमान में वो कौन है, ब्रिटेन का किंग है। तो ये भी आपको कुछ एग्जाम्पल याद रखना है। इसके अलावा यदि मैं आपको करंट का एग्जाम्पल दूँ तो एक कैरेबियन छोटा सा देश है बारबाडोस, है ना, कैरेबियन कंट्री है, तो वर्तमान में नवंबर 2021 में उसने अपना डोमिनियन स्टेटस समाप्त किया है और अपने राष्ट्र प्रमुख को चुना है, ठीक है। तो ये करंट की न्यूज़ थी, तो मैंने आपको इससे रिलेट करके बता दिया। अब देखिए 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान हमने लागू कर दिया था। हमने अपने हेड ऑफ स्टेट जो हमारा राष्ट्रपति होता है, है ना, इस दिन हमारे राष्ट्रपति ने शपथ ली थी, तो हम हो गए थे गणतंत्र, अर्थात हमने अपने हेड ऑफ स्टेट को निर्वाचित किया था, है ना। तो ये होती है गणतंत्र की मीनिंग। तो 26 जनवरी 1950 के बाद हम गणतंत्र हो गए थे और हमें पूर्णतः संप्रभुता मिल गई थी। इसको और अच्छे से समझने के लिए हमें 1947 में जो भारत स्वतंत्रता अधिनियम आया था उसको हम समझेंगे तो आपको और भी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो पहला पॉइंट था 1947 का अधिनियम में भारत का विभाजन करके दो डोमिनियन भारत और पाकिस्तान का सृजन किया जाएगा, है ना। तो उसमें पहला पॉइंट लिखा था कि दो डोमिनियन बनाए जाएंगे, एक भारत होगा और एक पाकिस्तान होगा। तो आपको पता ही होगा पहले पाकिस्तान भारत में ही शामिल था, है ना। 1947 में जब हमें आज़ादी मिली तो दो अधिराज्य बने थे, एक पाकिस्तान और एक भारत। तो डोमेन की मीनिंग हमने समझ ही ली है, तो आपको यहाँ पर कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। नेक्स्ट है, इसमें वायसराय का पद समाप्त कर दिया गया जो कि ब्रिटेन के राजा का प्रतिनिधि होता था और गवर्नर जनरल का पद बना रहा। यह कैबिनेट की सलाह मानने के लिए बाध्य था। ब्रिटेन की संसद का यहाँ पर कोई भी नियंत्रण नहीं था, है ना। तो इस पॉइंट को आप थोड़ा समझिए, जो वायसराय होता था जो कि ब्रिटेन के किंग का प्रतिनिधि होता था, है ना, उसके पद को समाप्त कर दिया गया और गवर्नर जनरल का पद बना रहा। थोड़ा इसको हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। चलिए, 1947 से पहले क्या क्या था भारत में? दो प्रकार की व्यवस्थाएं थी, एक तो ब्रिटिश india था और एक प्रिंसली स्टेट था, है ना। प्रिंसली स्टेट मतलब जहां पर हमारे भारत के राजा रजवाड़े हुआ करते थे और डायरेक्ट अपना रूल किया करते थे, है ना, अपने प्रांतों में। देसी रियासतों या फिर प्रिंसली स्टेट में क्या होता था, राजा रजवाड़े रूल तो करते थे, ब्रिटिशर्स के संरक्षण में ही करते थे। इसका मतलब ये है कि जो बड़े बड़े मामले हैं जैसे रक्षा हो गया, है ना, संचार हो गया, तो ये सारे बड़े बड़े जो मामले थे वो ब्रिटिशर्स के अंडर में रहते थे। बाकी बाकी राजा रजवाड़े अपने राज्यों में शासन किया करते थे। और एक होता था ब्रिटिश india। ब्रिटिश india का मतलब है जहां पर अंग्रेज डायरेक्ट रूल किया करते थे, ठीक है। दो प्रकार की ये व्यवस्था थी 1947 से पहले, ठीक है। अब इसको और हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं। देखिए, एक ब्रिटेन का किंग होता था, है ना, उसका जो प्रतिनिधि होता था भारत में वो वायसराय होता था। जब यह वायसराय कब होता था, एक ही व्यक्ति, देखिए एक ही व्यक्ति वायसराय भी होता था और गवर्नर जनरल भी होता था। जब यह वायसराय प्रिंसली स्टेट या फिर जो देसी रियासतों के राजा महाराजा होते थे इनसे डील करता था, है ना, इनसे कोई संधि समझौता करता था, तो उसे वायसराय कहा जाता था, ठीक है। और यही व्यक्ति जब ब्रिटिश india में अपना शासन संचालित करता था तो उसे गवर्नर जनरल कहा जाता था। तो बेसिकली एक ही व्यक्ति के पास दो पद होते थे। जब वो राजा महाराजाओं से मिलता था तो वायसराय कहलाता था और जब वह अपने ब्रिटिश india को संभालता था तो गवर्नर जनरल कहलाता था। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये एक ही व्यक्ति होता था, है ना। तो 1947 में जब हम आज़ाद हुए तो वायसराय का पद समाप्त कर दिया गया और गवर्नर जनरल का पद बना रहा।
तो पहले जो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे वो लुई माउंटबेटन थे। ये 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर इक्कीस छह उन्नीस सौ अड़तालीस तक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे ना, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। इसके बाद हमारे प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य बने। ये इक्कीस छह उन्नीस सौ अड़तालीस से लेकर के पच्चीस एक उन्नीस सौ पचास तक भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल रहे। चलिए आगे चर्चा करते हैं। अगला है उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम में इन दोनों डोमिनियन राज्यों की संविधान सभाओं को अपने देशों का संविधान बनाने और उसके लिए किसी भी देश के संविधानों को अपनाने की शक्ति थी, ठीक है। तो ये जो दो डोमिनियन बने थे भारत और पाकिस्तान, ठीक है, इन दो डोमिनियनों के पास अपने संविधान सभाओं के पास पूर्ण संप्रभुता थी, अपने हिसाब से वो संविधान बना सकते थे और किसी भी देश के संविधान को अपना सकते थे, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें सभाओं को यह भी शक्ति दी गई थी कि किसी भी ब्रिटिश कानून को समाप्त करने के लिए कानून बना सकती है, ठीक है। तो देखिए संविधान सभा को यह भी शक्ति थी कि देखिए जो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ पचास तक जो भारत का शासन चल रहा था वो उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के द्वारा चल रहा था। तो संविधान सभा को यह भी शक्ति दी गई थी, तो चाहे तो आप उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम और उन्नीस सौ सैंतालीस का भारत स्वतंत्रता अधिनियम, इनको भी आप समाप्त कर सकते हैं। इस अधिनियम ने नया संविधान बनने तक प्रत्येक डोमिनियन के शासन संचालन के लिए भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के तहत सरकार चलाने की व्यवस्था की। तो मैंने अभी आपको बताया जो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ पचास तक जो भारत का शासन चल रहा था वो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा ही चल रहा था। चौदह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को भारत में ब्रिटिश शासन का अंत हो गया और समस्त शक्तियां दो नए स्वतंत्र डोमिनियन भारत और पाकिस्तान को स्थानांतरित कर दी गईं और लॉर्ड माउंटबेटन भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। ठीक है, तो आपको पता ही होगा चौदह से पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को हम आजाद हो गए, है ना, दो नए डोमिनियन बने, ठीक है, और सारी शक्तियां हमें स्थानांतरित कर दी गई और हमारे जो प्रथम गवर्नर जनरल बने थे स्वतंत्र भारत के वो कौन थे? Louis Mountbatten. Louis Mountbatten ने जवाहरलाल नेहरू को प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई, है ना। तो पहले जो हमारे प्रधानमंत्री थे वो जवाहरलाल नेहरू थे और उनको शपथ किन्होंने दिलाई थी? लॉर्ड माउंटबेटन ने। उन्नीस सौ छियालीस में बनी संविधान सभा को स्वतंत्र भारत की संसद के रूप में भी स्वीकार कर लिया गया, है ना। तो देखिए संविधान सभा का चुनाव तो हमारा उन्नीस सौ छियालीस में ही हो गया था, तो स्वतंत्र भारत की संसद के रूप में भी हमारे संविधान सभा को चुन लिया गया था, है ना। देखिए जब हमारी संविधान सभा बनी थी तो वो दो प्रकार से काम करती थी, एक तो संसद के रूप में कार्य करती थी और एक संविधान सभा के रूप में कार्य करती थी, है ना। जब संसद के रूप में कार्य करती थी तो उस टाइम जो हमारे अध्यक्ष थे वो कौन थे? जीवी मावलंकर, है ना। और जब संविधान सभा के रूप में ये कार्य करती थी तो इस समय जो हमारे अध्यक्ष होते थे वो तो होते थे राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब हम कुछ आर्टिकल डिस्कस कर लेते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आपको ये बात समझने के लिए। तो एक आर्टिकल है आर्टिकल 394, इसमें लिखा है संविधान लागू होने की दिनांक छब्बीस एक उन्नीस सौ पचास होगी, लेकिन कुछ अनुच्छेद तत्काल प्रभाव से ही लागू कर दिए जाएंगे। इसका मतलब यह है कि हमारे संविधान निर्माताओं ने पहले से ही डिसाइड कर लिया था कि 26 जनवरी 1950 को ही हम संविधान को लागू करेंगे।
एक आर्टिकल है आर्टिकल 395, इसमें क्या लिखा है, संविधान लागू होने के बाद 1935 और 1947 के जो अधिनियम है वो समाप्त कर दिए जाएंगे। तो ये दो इम्पोर्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जिनका वर्तमान में तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप थोड़ा समझिए। देखिए तीन सौ चौरानवे आर्टिकल में क्या लिखा था कि संविधान लागू होने की दिनांक कौन सी होगी, 26 जनवरी 1950, और कुछ अनुच्छेद तत्काल प्रभाव से लागू कर दिए जाएंगे। इसका मतलब यह है कि संविधान निर्माताओं ने पहले से ही ये डेट डिसाइड कर रखी थी, जबकि 26 नवंबर को ही हमारा संविधान बनकर के तैयार हो गया था। कुछ अनुच्छेद हमने 26 नवंबर को ही लागू कर दिए थे, जैसे चुनाव से संबंधित, और भी कुछ आर्टिकल थे जो महत्वपूर्ण थे उस टाइम पे, तो 26 नवंबर को ही हमने लागू कर दिए। लेकिन पूरा संविधान हमने कब किया, 26 जनवरी को। तो अभी हम इसको, इसके ऊपर चर्चा करेंगे कि क्यों हमने 26 जनवरी को इसको लागू किया, है ना। और एक आर्टिकल था 395, इसमें क्या लिखा था, संविधान लागू होने के बाद 1935 और 1947 का जो अधिनियम है वो समाप्त हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको अभी एक्ट में भी समझाया था कि संविधान सभा को ये शक्ति दी गई थी कि चाहे तो वो ब्रिटिश कानूनों को समाप्त कर, कर सकती है। तो हमने किया भी ऐसा कि आर्टिकल 395 में ही लिख दिया कि संविधान लागू होने के तुरंत बाद 1935 और 1947 का अधिनियम समाप्त हो जाएंगे। तो जैसा ही हमारा संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, तो ये एक्ट भी अपने आप समाप्त हो गए। अब हम बात करते हैं 31/12/1929 का कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। देखिए इसको हम थोड़ा अच्छे से समझते हैं। ये जो लाहौर अधिवेशन है इसका काफ़ी महत्व है। कुछ लोगों का मानना था कि हमें डोमिनियन स्टेटस का दर्जा मिलना चाहिए, परंतु कुछ युवा नेता नेता थे जैसे सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू, इनके मन में था कि पूर्ण स्वतंत्रता या फिर पूर्ण स्वराज मिलना चाहिए। देखिए जो कुछ वरिष्ठ नेता थे, है ना, कांग्रेस के, वो वो चाहते थे कि हमें डोमिनियन स्टेटस मिल जाए, उससे ही हम खुश हैं, वो ही बहुत है, है ना। लेकिन कुछ जो युवा नेता थे जैसे सुभाष चंद्र बोस हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, ये चाहते कि नहीं, हमें पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए। तो इस अधिनियम में जवाहरलाल नेहरू ने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य दिया था, ठीक है। तो इसी अधिवेशन में, है ना, कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन था, तो जो जवाहरलाल नेहरू थे इन्होंने पूर्ण स्वराज का लक्ष्य दिया। पूर्ण स्वराज के लक्ष्य से मतलब है, इन्होंने कहा कि हमें अंग्रेजों से पूरी आज़ादी चाहिए। और 26 जनवरी 1930 को तिरंगे को हमने रावी नदी के किनारे फहराया और उस दिन से हम 26 जनवरी को अपने स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने लगे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है लाहौर अधिवेशन, इसमें हुआ क्या था। देखिए दो गुट थे, जो एक वरिष्ठ नेता थे वो चाहते थे कि हमें सिर्फ डोमिनियन स्टेटस मिल जाए, भारत को इससे ही खुश हैं। लेकिन जो युवा नेता थे उस टाइम पर वो चाहते थे कि हमें पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वतंत्रता मिले। और जवाहरलाल नेहरू ने इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया। पूर्ण स्वराज के लक्ष्य से यह है कि अंग्रेज हमें एक साल के अंदर आज़ादी दें, नहीं तो हम अपना झंडा फहराएंगे और अपना स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। तो 26 जनवरी 1930 को हमने रावी नदी के किनारे तिरंगा फहराया और उसी दिन से हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते आ रहे थे, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया कि 26 जनवरी की जो डेट है, ठीक है, उसका कितना महत्व था। 26 जनवरी 1930 से ही हम अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हुए आ रहे थे और चूंकि हम आज़ाद तो हो गए थे 15 अगस्त को, तो कहीं 26 जन, जो जनवरी की डेट है इसका महत्व खत्म ना हो जाए, इसलिए हमने इस डेट को अपने संविधान के लागू होने की डेट के रूप में बचा करके रखा था।
चलिए आगे चर्चा करते हैं। इस प्रकार 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हो गया और इसी दिन राजेंद्र प्रसाद ने भारत के अंतरिम राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। ठीक है, तो 26 जनवरी को जैसे ही हमारा संविधान लागू हुआ उसी दिन जो हमारे राष्ट्र प्रमुख थे राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने भारत के अंतरिम राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। अंतरिम राष्ट्रपति से मतलब यह है कि जब तक चुनाव नहीं हो जाएंगे तब तक भारत के जो राष्ट्रपति रहेंगे वो राजेंद्र प्रसाद ही रहेंगे, है ना। ऐसे संविधान सभा के जो लोग थे उन्होंने डिसाइड कर लिया था। अब हम थोड़ा गणतंत्र की मीनिंग समझ लेते हैं। गणतंत्र की मीनिंग होती है कि जो हमारा राष्ट्र प्रमुख होगा या फिर जो हेड ऑफ स्टेट होगा वो निर्वाचित ही होगा, है ना, मतलब जनता के द्वारा निर्वाचित होगा, भले ही अप्रत्यक्ष रूप से होगा लेकिन जनता के द्वारा ही निर्वाचित होगा। ठीक है, तो गणतंत्र की बेसिकली मीनिंग ये होती है। तो देखिए 26 जनवरी को हमारे जो, जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने शपथ ली थी, इसलिए हम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ठीक है, इसके अलावा संविधान के लागू होने की तिथि के रूप में हमने इसलिए इसको, इस डेट को इसलिए रखा था ताकि 26 जनवरी की डेट का महत्व खत्म ना हो जाए, क्योंकि 26 जनवरी 1930 से ही हम इसे स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हुए आ रहे थे। तो आशा करता हूं दोस्तों ये आपको पूरा लेक्चर समझ में आया होगा। तो आपको फिर से गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।